हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है तेईस से 27 जनवरी के मार्केट आउटलुक के अंदर। और इस मार्केट आउटलुक में मैं जो आपके साथ चर्चा करने जा रहा हूँ वो वास्तव में दो पार्ट में करूँगा। पार्ट वन में मैं आपके साथ चर्चा करूँगा कि भाई जो बैंकों के रिजल्ट आए हैं वो वास्तव में बेहतरीन हैं और जो बाकी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स हैं वो इतना अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर जो बाजार अभी हमारा अट्ठारह हज़ार पे खड़ा है, इंडेक्स की कंपनियाँ फिर भी कुल मिला के ठीक रिजल्ट दे रही हैं, लेकिन इंडेक्स के बाहर जाके देखो तो आपको पता चलेगा कि भाई हालत काफ़ी ख़राब है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि भाई जो पैसा है, जो देश की वेल्थ है, वो अगर हम 50 परसेंट वेल्थ की बात करें तो तकरीबन हज़ार उद्योगपतियों के पास ही जो है सारी की सारी जो वन थाउजेंड रिच पर्सन है उनके पास इंडिया की 50 परसेंट वेल्थ जो है वो एंजॉय करते हैं। तो इसी तरीके से इंडेक्स के अंदर भी जो है वेट्स हैं और उनके अंदर वेल्थ काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन अब बात ये आ रही है कि जो स्मॉल कैप और मिड कैप है वहाँ पे रिजल्ट ख़राब है। लार्ज कैप में भी कोई बेहतरीन रिजल्ट नहीं है एक्सेप्ट बैंक। और बैंकों के रिजल्ट यार अच्छे होने भी थे, हम भी उम्मीद कर रहे थे। और सीधी सी बात यह है कि कोटक महिंद्रा बैंक के रिजल्ट आए इस हफ्ते, I C I I, I D F C first bank और कुछ बैंक के रिजल्ट वीकेंड पे आए थे, और वो थे बंधन बैंक और येस बैंक का शनिवार को रिजल्ट था, वो सब हम जो है चर्चा करेंगे। और आपके सामने एक ऐसा जो है डिसीजंस लेके आएंगे जो आप खुद ही निर्णय कर सकें कि भाई इन डेटा पॉइंट से क्या आपको नज़र आ रहा है। बैंकों के रिजल्ट क्यों अच्छे आने थे? भाई पैसे की ना सबको दिक्कत थी, सबको दिक्कत थी, सबको उधार चाहिए था, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया तब भी चाहिए था। और भाई डिमांड थी तभी तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा ना, लोगों को पैसे चाहिए थे, तो हायर रेट पे भी इंटरेस्ट पे जो है पैसा उठता है। इंडिया में ना इतनी पैसे की ज़रूरत है बेइंतहा, तो बैंकिंग जो सेक्टर है वो अच्छा कर रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी आपको दिखा रहा है, बट यहाँ पे ना भाई कब असेट्स घूम जाएगी ना, रिकवरी करना ना बड़ा मुश्किल काम है। तो अभी ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए सब ठीक है, लेकिन जो वास्तव में परफॉर्मेंस है पूरे बाजार की उसको आप देखोगे तो बाजार के अंदर मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि बैंक ये परफॉर्मेंस लोन ग्रोथ रहेगी, आपकी डिपॉजिट ग्रोथ भी रहेगी, लेकिन भाई साहब असेट्स क्वालिटी पर डेंट है और हमें मार्जिन्स भी आगे घटते हुए जा जो है नज़र आ रहे हैं। तो बैंकों के रिजल्ट अभी फ़िलहाल बहुत बढ़िया है। उसके बाद लेकिन फ्यूचरिस्टिकली अगर आप सोचेंगे तो बैंकों के रिजल्ट भी इस रेट से इस ग्रो नहीं करने वाले हैं जो हमें लग रहा है, जो इकोनॉमी में हालत है। मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की तो हालत है ही ख़राब। तो मैं इन सभी को आपके सामने एक बार लेके आता हूँ पिक्चर में। और मुझे जो सबसे खतरनाक लग रहा है वो लग रहा है स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर।
और केमिकल सेक्टर, केमिकल के जो शेयर्स हैं ना वो तो यार छः सात के पी पे मिल, मिल रहे हैं, तो उनमें कितना तोड़ोगे, वो थोड़ा ख़राब भी कर लेंगे तब भी उनको आप कितने पी पे ले जाओगे, तो वहाँ पे तो है कंफर्ट। लेकिन जो स्पेशलिटी केमिकल है ना, जो पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, साठ, सत्तर पी की रेशो पे शेयर चल रहे हैं, उनमें अभी भी पेन आना बाकी है। जैसे आपने एशियन पेंट्स के शेयर्स में भी देखा, क्योंकि अल्टीमेटली डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो कंज्यूमर बिजनेस है, लेकिन फिर भी आपको डेंट देखने के लिए मिलेगा। एक बहुत बड़े पीएमएस के जो है फंड मैनेजर ना सारे दिन चप्पल चप्पल की बात करते थे, भाई साहब ये चप्पल ले लो, ये चप्पल ले लो, ये चप्पल भाई साहब लॉन्ग टर्म में। आगे डेट में वो चप्पल लेके तो मतलब वीडियो बनाते थे, चप्पल लेके आते थे, देखो इस चप्पल का शेयर खरीदना, मैं रिलैक्सो की बात कर रहा हूँ। उन्होंने भी अपने फंड से निकाल दिया वो, जिसको सुबह से शाम तक बोलते थे ना भाई साहब ये चप्पल बिजनेस ही बिजनेस है, और वो चप्पल का शेयर सौ के पी पे चला गया, लोग बैठ गए, पब्लिक बैठ गई, भाई ये व्यक्ति चप्पल ही बेच रहा है, मतलब फंड मैनेजर चप्पल हाथ में लेके भाई साहब वीडियो बना रहा है और ये कह रहा भाई साहब स्टूडियो के अंदर, न्यूज़ स्टूडियो के अंदर चप्पल लेके आता भाई साहब ये रिलैक्सो की चप्पल और ये जूता। और अब उन्होंने अपने फंड हाउसेस से के अंदर जो उनकी इन्वेस्टमेंट थी पीएमएस, उसी में से उन्होंने उसको लिक्विडेट कर दिया। तो ध्यान रखिएगा जो हाई पी वैल्यूएशंस वाले जो शेयर्स हैं उनकी सस्टेनेबिलिटी पे हमेशा रिस्क रहता है कि क्या आप सौ के पी वाला जो शेयर्स खरीद रहे हो तो क्या वो सस्टेनेबल मॉडल पे है या नहीं है। और मैंने पहले भी इस शेयर्स के ऊपर पहले भी चर्चा की थी रिलैक्सो पे, मैंने कहा भाई इतने पी पर शेयर्स खरीदोगे ना मुझे तो सस्टेनेबल लगता नहीं, और क्योंकि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी बहुत अच्छी डिमांड है, हालांकि बहुत अच्छी बड़ी कंजम्पशन है हमारे पूरे इकोनॉमी के साइज़ के हिसाब से, लेकिन आपने अपना दिमाग लगाना है भाई, वैल्यूएशंस बाजार एक टाइम पर वैल्यूएशंस देता है किसी चीज़ को, दूसरे टाइम पर उतार भी देता है। तो ध्यान रखिएगा, जब तेज़ी होती है उसी में बड़े प्लेयर मंदी भी बना रहे होते हैं। तो आइएगा, मैं आपका समय ख़राब नहीं करते हुए आपको जो है लेके चलता हूँ कुछ ऐसे रिजल्ट्स के ऊपर जो भी इस हफ्ते आए। और मैं सबसे पहले आपकी नज़र डालना चाहूँगा, आपको पता है मेरी तेज़ी की पोजीशंस भी है कोटक महिंद्रा बैंक में, और मैंने आपको बोला भी था कि भाई कोटक महिंद्रा बैंक पे हमने पुट सेल कर रखी है। कोटक महिंद्रा बैंक के रिजल्ट अच्छे आए हैं, लेकिन रीज़न ये नहीं है कि भाई रिजल्ट अच्छे आने थे, रिजल्ट अच्छे आने से ज़्यादा मेरा इम्पोर्टेंट ये था भाव अच्छा था, भाव नीचे की तरफ था और सत्रह सौ बासठ का भाव है। अब सब लोग बोलेंगे भाई साहब, और देखिएगा यूट्यूब तो एक ऐसा माध्यम है, यहाँ पे जो बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं ना वो रोज़ एक ही बात बोलते हैं, भाई साहब तेज़ी हो जाए ना, अरे आज तेज़ी होगी, अगले दिन भाई साहब स्टॉप लॉस बढ़ जाते हैं, अगले दिन वो कहते हैं अरे अच्छा आज कल तेज़ी बोली थी आज मंदी है, तो उनका टारगेट होता है भाई एक दिन तो बोलते हैं सत्रह हज़ार चार सौ आएगा इंडेक्स, अगले दिन फिर बोलते थे अट्ठारह चार सौ आएगा, फिर अगले दिन स्टॉप लॉस कट जाएगा, फिर बोलेंगे सत्रह चार सौ आएगा, अगले दिन फिर अट्ठारह चार सौ हो जाता है। तो भाई ऐसे काम नहीं चलता है, बाजार में रोज़ स्टॉप लॉस थोड़ी ना कटवाने हैं।
आपके अगर ट्रेंड में ही कर रहे हो तो एक ट्रेंड में खेल लो, थोड़े समय तो खेलो। हर रोज़ आप अपना व्यू बदल देते हो। तो यूट्यूब एक ऐसा माध्यम है जहाँ पे लोगों का रोज़ व्यू मिलता है। मैं अपने व्यू पर एक लंबे समय तक स्थित रहता हूँ और आप में से बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं उन्होंने कमेंट किया, मैंने कहा था कि बाजार में कोहराम के दिन है, मैं अभी भी अपनी बात से कायम हूँ। बेशक से अच्छे रिजल्ट आ गए तो भाई बड़े प्लेयर्स को चाहिए तो होता है ऐसा, ऐसे ही तो रिजल्ट चाहिए होते हैं। एक दो दिन अच्छे से रिजल्ट आ जाए, बाजार थोड़ा सा ऊपर चला जाए, अपना माल भी तो ऑफलोड करना है। और भाई साहब आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे रविंद्र सर आप मंदी में रहते हो, मंदी में रहते हो। अरे भाई मैं तेज़ी में भी रहता हूँ, चलो मैं वो बाद में बात करूँगा। अरे जो तो लोग तेज़ी में उन्होंने क्या उखाड़ लिया यार, ये बताओ ना। तेज़ी वाले थे कि किसके पोर्टफोलियो में पैसे आ गए? इंडेक्स में भी आ जाओ ना आप, इंडेक्स में H D F C limited और H D F C bank के अलावा किसमें पैसे बना लिया आपने? और जिन शेयर्स में आपने पैसे बनाए होंगे उसमें मैं भी तेज़ था, पूरे I T पे में मैं भी कह रहा था भाई तेज़ी है, बेचना नहीं है। तो बाकी जहाँ पे सारी दुनिया तेज़ थी वहाँ पे किसके पैसे बन गए ना, बताओ ना मेरे को आप। और जो बाकी स्पेस है इंडेक्स के बाहर, वहाँ बताओ किसने पैसे बना लिए पिछले दो तीन महीनों के अंदर। तो अगर मेरा व्यू मंदी का रहा और तो मुझे तो कुछ गलत नहीं लगा। और मैं अभी भी भाई साहब तेज़ी में हूँ अपने पोर्टफोलियो के शेयर्स में। और आज भी आप मेरी वीडियो सुनते होगे ना भाई साहब, दिल खोल के बोलता हूँ और अभी भी बोल रहा हूँ, मार्क्सन फार्मा भाई तेज हूँ, तेज़ी है, तेज़ी है, खेल रहा हूँ तेज़ी, ठीक है। और इसी बीच में जब आप लोग बोलते हैं मंदी, भाई से कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर मैंने बोला भाई भाव सही है, मंदी नहीं करनी। तो भैया मैं तो भाव के हिसाब से तेज़ी मंदी की बात करता हूँ। आपको लगता होगा कि सर हमेशा मंदी में रहते हैं। अभी देख लो ना जो क्वार्टर रिजल्ट्स आए हैं और एफ I S के डेटा आपको बता देंगे अभी आपको, अगले छः महीनों के अंदर आपको पूरा पता चल जाएगा। जो कोविड अटैम्प्ट हुआ है ना, मतलब जो कोविड के दौरान बाजार में आए हैं, उन्होंने आज तक ये जो सीन है वो देखा नहीं होगा अपने पोर्टफोलियो में, जो भी देख रहे हैं। और असली स्टोरी अभी बाकी अगले दो तीन महीने में आप लोग मार्च तक आप देख लेना आपके पोर्टफोलियो की हालत क्या होगी। जो रिसेशन है ना वो वर्ल्ड में बात हो रही है, लेकिन इंडिया की जितनी केमिकल कंपनीज उनके रिजल्ट देखो आप खोल के, आपकी आंख खुल जाएगी। केमिकल कंपनीज भाई साहब रिजल्ट देने के लिए तैयार नहीं है, मतलब रिजल्ट देने के लिए सबने अपनी दो दो चार चार दिन जिस डेट पर रिजल्ट देते तो उससे चार चार दिन आगे पाँच पाँच दिन आगे जा रहे हैं। सारी केमिकल कंपनी को डर लग रहा भाई रिजल्ट देते कहीं शेयर ना टूट जाए। भाई शेयर तो तोड़ना ही है उनका, प्रॉफिटेबिलिटी है ही नहीं। फिर कोई कहेगा चाइना इशू है, फलाना इशू है, ढिमकाना इशू है। बात यह भाई साहब वैल्यूएशन इशू है, वैल्यूएशन महंगी हो रखी है। और सिंपल सी बात है, इकोनॉमी यार जब चार या पाँच परसेंट की रेट पे ग्रो करेगी, आप सुनते, मैं कह रहा हूँ लॉन्ग टर्म पे मैं भी बुलिश हूँ, लेकिन आप मीडिया में रोज सुनते रहोगे तेजी करो तेजी करो, पैसे थोड़ी ना बनते हैं ऐसे। मैं बोलता रहा हूँ तेजी वालों ने क्या उखाड़ लिया। चलिए आइएगा बात करते हैं सबसे पहले कोटक महिंद्रा बैंक के ऊपर। Kotak Mahindra bank gross NPA 1.9 हो गया, बहुत बढ़िया हो गया जी, बहुत अच्छी बात। और 2.08 का था पिछली बार। और इसके बाद अगर हम बात करें भाई नेट एनपीए कितना है? पॉइंट फोर थ्री तो इसने तो परफॉर्मेंस अच्छी दी है। क्यू टू में रेवेन्यूज थे 89 जो 68 से ईयर ऑन ईयर बढ़ गए। तो इसके शेयर्स में साल दर साल कोई बढ़ोतरी भी नहीं हुई है। तो इसको आप मानेंगे जेनुअन तो इसकी अगर कल तेजी होती है तो ये हो सकता है सस्टेन कर ले अट्ठारह सौ, साढ़े अट्ठारह सौ बट हमने भी इतनी दूर नहीं रहना, हमें तो साढ़े अट्ठारह सौ, क्योंकि हमने तो पुट राइट कर रखी है, वहाँ तक जाएगा भाई, एक बार अपनी एंट्री प्रॉफिट लेंगे, साइड हो जाएंगे। बड़ा प्लेयर भी यही करेगा, बड़ा प्लेयर भाई ऊपर जाएगा ना, पहले और खींचेगा, वहाँ पे ले जाके मंदी बना देगा। आपको H D F C bank पिछले तीन चार दिन से तेज चल रहा है, वो इंडेक्स मैनेज कर रहा था। कल जब ये संभल जाएंगे, इनका इंतजार कर रहा था कोटक और आई ठीक सा रिजल्ट दे दे भाई मैं अपने आप उतर लूँ। अभी एक दो दिन में देखिए H D F C bank उतार देंगे, ये दोनों जाके खड़े हो जाएंगे। तो अभी इंडेक्स मैनेजमेंट हो रही, क्योंकि भाई ऑप्शन का गेम है सारा, कॉल भी बेचनी है उनको, पुट भी बेचनी है, बाजार ऊपर भी करना है नीचे भी करना है। कोटक महिंद्रा बैंक, अब प्रॉफिटेबिलिटी देखो 27.9 बिलियन हो गई, जो पिछले साल था 21.3, लेकिन अब पिछले क्वार्टर से देखिए ना क्या हुआ है, पिछले क्वार्टर से तो नॉर्मली ग्रोथ है, पाँच परसेंट की ग्रोथ है, सॉरी ये पिछले क्वार्टर से कितनी ग्रोथ है, सॉरी पिछले क्वार्टर से दस परसेंट की ग्रोथ है, सारे बैंकों की दस परसेंट है, छोटे बैंकों की भी है यार, बड़े बैंकों को छोड़ो। एस्टिमेट है twenty six point eight three, तो वहाँ से twenty seven point nine one आ गया, तो चलो आपका वन बिलियन जो है ज़्यादा आ गया, ठीक है, हम भी पॉजिटिव मान रहे हैं, ठीक है ओके। हम भी उम्मीद कर रहे थे यार इतना थोड़ी ना पीट जाएगा शेयर, और हम तो कहते बराबर भी आता तब भी तो चलता शेयर, अट्ठारह सौ तो आना चाहिए था, अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ बीस। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के भाई साहब पूरे मीडिया में क्या बढ़िया रिजल्ट है। पिछले साल का प्रॉफिट पता आपको क्या था? पिछले साल का प्रॉफिट था वन एट्टी फाइव बिलियन, इस बार है one fifty seven consolidated profit. Profit घटा है, घटा है बढ़ा है पिछले साल से। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखो कितना था, वन थर्टी सिक्स, उससे बढ़ गया वन फिफ्टी सेवन, राइट। लेकिन ये बिजनेस आपको पता है ईयर ऑन ईयर पे जो है वैल्यू होते हैं, क्योंकि सीजनल बिजनेसेस बहुत ज़्यादा हैं। एक अगर हम जियो को छोड़ दें तो बाकी बिजनेस तो सब जो है ईयर ऑन ईयर ही मेजर किया जा सकता है। तो आप देखो one fifty seven, one eighty five crore का प्रॉफिट वन फिफ्टी सेवन हो गया। तो आप कहोगे सर विंडफॉल टैक्स लग गया वहाँ पे। आप चीज़ों को समझें, वैल्यूएशन वाइज रिलायंस में बहुत सारे वर्टिकल्स हैं, लेकिन रिलायंस एक ऐसा कंपोजिशन है कि भाई आदमी को ना शेयर खरीदते वक्त ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि भाई मुकेश अंबानी की हेल्थ क्या है, जो मुकेश अंबानी का विज़न है क्या वो विज़न नेक्स्ट जनरेशन कर पाएगी पूरा। धीरू भाई अंबानी जिस कंपनी को छोड़ के गए थे उस कंपनी में मुकेश ने तो बहुत आगे बढ़ा दिया, और अनिल अंबानी ने क्या किया वो आपके सामने, आपको पता है सब कुछ। तो एक लेगेसी जो इशू होते हैं ना वो भी होते हैं कंपनी में, तो वैल्यूएशंस करते हुए इन चीज़ों को भी कंसिडर करते हैं। और अभी प्रॉफिटेबिलिटी भी कम हो गई है। हालांकि रिलायंस का जो शेयर्स है मुझे ऐसा लगता है फेयरली वैल्यूड है, लेकिन डाउन साइड के रिस्क खुले रहते हैं। जब बाजार में बड़े प्लेयर बेचने के लिए आते हैं ना भाई सब कुछ बिकता है और फिर कोई खरीदार ना खड़ा हुआ नहीं मिलता है।
आईसीआईसीआई बैंक आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट में प्रोविजंस जो है इन्होंने सही बनाए हैं और ये मैंने भी एनालिसिस भी किया था। नेट इंटरेस्ट मार्जिन भी बढ़ा है, 4.65 हो गया, ग्रोस एनपीए 3.07 हो गया क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी। और अगर हम इंटरेस्ट एंड अगर इन सब चीज़ को देखें, स्टैंड अलोन प्रॉफिट को भी देखें तो एस्टिमेट था 80.96 और जो आया है 83.11, बहुत ही बढ़िया है। पिछले साल का जो प्रॉफिट था वो 61.9 था। भाई पिछले बार 61.9 था ना, तो शेयर भी 600 की लाइन में था पिछले साल जब वो रिजल्ट आए थे। अभी जब रिजल्ट आए ना तो शेयर भी 800 की लाइन में है। तो ये भी ध्यान रखा करो कि नहीं जी प्रॉफिट इतना बढ़ गया पिछले साल से, भाई प्रॉफिट बढ़ गया ना, शेयर का भाव भी तो बढ़ गया, उसको क्यों नहीं कोरिलेट कर रहे आप। बट मुझे लग रहा है आईसीआईसीआई बैंक ठीक है और मुझे भी लगता है कि आने वाले एक साल के अंदर, अभी इतने जल्दी तो नहीं बट अगले एक साल के अंदर हज़ार रुपये का भाव मैं भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अगर परफॉर्मेंस रहेगी तो। लेकिन उससे पहले एक अच्छी खासी करेक्शन आपको बाजार में देखने के लिए मिलेगी और मुझे लगता है कि इंडेक्स लेवल पे भी अभी 5 से 10% तक की करेक्शन हो सकती है, बाजार किसी भी तेजी को अगर आगे लेके जाएगा तब भी। जेएसडब्ल्यू स्टील, इन कंपनी पे देखो मार्जिन्स, प्रॉफिटेबिलिटी से ज़्यादा ना मार्जिन्स देखो कि भाई आप जो सेल्स रियलाइजेशन कर रहे हो उसमें बच क्या रहा है। तो मार्जिन्स पे सबसे ज़्यादा ध्यान रहना चाहिए इस तरीके के बिजनेस में प्रॉफिट के साथ साथ। तो देखिएगा पिछले साल जो प्रॉफिट था वो 91.32 बिलियन था जेएसडब्ल्यू स्टील में, जो 45.45 बिलियन हो गया, आधा हो गया। और सबसे खास बात मार्जिन जरूर देखा करो, ऑपरेटिंग मार्जिन। तो ऑपरेटिंग मार्जिन थे इनके 23.99% पिछले बार और इस बार हो गए 11.62। मंदी और कैसे होती है? ऐसी तो होती है मंदी कि जब आपकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की प्रॉफिट मार्जिन खत्म हो जाए। आपने एस्टिमेट प्रॉफिट किया था 9.9 बिलियन, प्रॉफिट आया 4.9 बिलियन। तो बैंकों के बाहर अगर आप झांक के देखोगे तो आपको पता चल जाएगा इकोनॉमी की हालत। ये देखो बड़ी कंपनी है, कोई छोटी कंपनी नहीं है जेएसडब्ल्यू स्टील। अतुल लिमिटेड, ये आपको सबसे बढ़िया स्पेशलिटी है भाई साहब। मैं इस कंपनी को पिछले 10 साल से देख रहा हूँ और ये कंपनी कभी भी ऐसे घटिया रिजल्ट नहीं दिखाती। पिछले 5 साल के रिजल्ट निकाल लो आप, कोविड पीरियड के, लॉकडाउन पीरियड के भी निकाल लो, तब भी आपको ऐसी परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी इतनी खराब। सबसे खास बात, टॉप लाइन खत्म हो गई पिछले साल से। टॉप लाइन जब इन्फ्लेशन थी तब बता रहा हूं मैं आपको, जब सब चीज़ें पिछले साल से 10% महंगी होगी तो 10% तो वैसे ही सेल बढ़ जानी चाहिए थी। सेल घट के आई 12.68% और ये आगाज है कि आगे स्पेशलिटी केमिकल कंपनीज के साथ क्या होने वाला है। स्पेशलिटी केमिकल कंपनीज ने एक्सपेंशन तो कर लिया दब के, खूब दब के कर लिया। अब उसके अंदर अगर वो प्रोडक्शन नहीं, प्रोडक्शन की जो एफिशिएंसी है वो तो तभी आएगी ना जब कैपेसिटी यूटिलाइजेशन होगा। आपने कैपेसिटी तो इंक्रीज कर ली, उसका यूटिलाइजेशन नहीं हुआ तो बड़ा चैलेंज हो सकता है। तो ये हालांकि मैं ये नहीं कह रहा बहुत लंबे टाइम, लंबे समय पर हम भी बुलिश है, लेकिन अभी बाजार में अगले 5-6 महीने भाई बढ़िया वाला पेन हमें दिख रहा है और ये आपको स्क्रीन पे भी नजर आएगा। भाई ये प्रॉफिट के हिसाब से आप देखो एबिटा कितना था, एबिटा था 2.5 बिलियन, यानी कि 251 करोड़ से 172 करोड़ रुपए पे आ गए आप।
और नेट प्रॉफिट में देखो 105 करोड़ के प्रॉफिट पे आ गए, जो 155 करोड़ के प्रॉफिट पे था पिछले साल। तो आपका प्रॉफिट ही तीस चालीस परसेंट नीचे चला गया। और सबसे खास बात है कि आप जो बेच रहे हो उसमें परसेंटेज प्रॉफिट आपका साफ हो रहा है। अट्ठारह परसेंट के प्रॉफिट के सामने आप थर्टीन पॉइंट फाइव एट के आगे। ये आपको एक इंडिकेशन दे रहा है अतुल। आप इसी सेगमेंट में और कंपनीज बताऊं मैं आपको, अल्ट्रामराइन्स एंड पिगमेंट्स देख लीजिएगा, सुदर्शन केमिकल देख लीजिएगा, मेघमनी ऑर्गेनिक्स का अभी आज हमने सुबह रिजल्ट एनालिसिस किया। इसके अलावा आपको और भी चैलेंज मिलेंगे, मेरे पोर्टफोलियो में भी शेयर्स हैं वो कुछ, पर मुझे पता है कि भाई अब आएगा संकट, पर मैं बेच के नहीं भागने वाला हूँ। कभी आप सोच रहे हो कि जी अभी ख़राब होगा तो अब इसमें आपको जुबिलेंट इनग्रीविया के रिजल्ट भी ख़राब होते हुए नजर आएंगे। और बहुत सारे व्यूअर पूछ रहे हैं जुबिलेंट इनग्रीविया, मैंने हालांकि अभी भी लिया है, कल भी लिया है, और मुझे चार सौ अस्सी के भाव पे अच्छा लग रहा है। अभी पाँच सौ बीस था, पाँच सात दिन पहले मैंने वीडियो शेयर की थी, मैंने कहा यार पाँच सौ रुपये के नीचे जो है बाय बनती है, तो पाँच सौ के आसपास मैंने कहा था कि यहाँ से जो है चार सौ अस्सी के आसपास तक भी चार सौ नब्बे चार सौ अस्सी का भाव ठीक होगा। लेकिन मैंने अब कल अतुल लिमिटेड का रिजल्ट देखा या बाकी जो मैंने एनालिसिस किया, कल चार सौ अस्सी पे शेयर लेने के बाद बता रहा हूँ मैं आपको, four seventy nine four eighty पे शेयर लेने के बाद बता रहा हूँ कि अब मुझे ऐसा लग रहा है कि इन कंपनीज के रिजल्ट देखने के बाद मुझे लग रहा है यार उन कंपनी के रिजल्ट तो और ख़राब हो सकते हैं। और हो सकता है कि भाई साहब आपको जुबिलेंट इनग्रीविया का शेयर भी साढ़े चार सौ रुपये और वर्स्ट केस में हो सकता है चार सौ बीस तीस भी मिल सकता है अगर रिजल्ट ख़राब हुए तो। और जिस तरीके से ये स्पेशलिटी केमिकल कंपनीज की हालत हुई, अतुल लिमिटेड एक दिग्गज कंपनी, भाई मैंने इसका शेयर का भाव हमेशा बढ़ते हुए देखा है और मैं इसके शेयर का भाव तीन सौ सत्तर तीन सौ अस्सी रुपये से देख रहा हूँ और ये शेयर हमेशा अप ट्रेंड में रहता है। और बहुत दिनों बाद मैंने ऐसा देखा कि ये शेयर अपने फिफ्टी टू वीक लो पर बंद हुआ है। ये सब कुछ कंपनीज की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पर जो इकोनॉमी की हालत है उसको इंडिकेट कर रहे हैं। ये आरबीएल बैंक एस्टिमेट किया था, देखिए बैंक को उनमें इतने नीचे डूब गए थे यार, इनको इंप्रूव होना बहुत ज़्यादा जरूरी था, लेकिन फिर भी जो एस्टिमेट था टू दो सौ सोलह करोड़ के प्रॉफिट के सामने उसके बाद दो सौ नौ करोड़ ही दिखाए हैं। और लोगों को इतनी मतलब कोविड के बाद यार पब्लिक इतनी भूखी है कि भाई कोई भी उनको उधार पैसा दे दो ना किसी भी रेट पे, भाई वो लेने के लिए तैयार है, लाइन लगा के अब पैसा मांगने वाले बहुत हैं। लेकिन अभी वापसी देंगे या नहीं देंगे ये बड़ा चैलेंज है जो अभी एक या दो साल बाद आपको पता चलेगा। तो अभी बैंकों की हालत हमें बहुत अच्छी लग रही है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से लोन रीपे कैपेसिटी यार कितने लोगों की रिटर्न ऑन इक्विटी पंद्रह परसेंट है, एम्प्लॉय को छोड़ दो आप, कितने बिजनेसेस हैं जिनकी रिटर्न ऑन इक्विटी पंद्रह परसेंट है? नहीं है। और उन लोगों ने पैसा ले रखा है, उनके एम्प्लॉयज ने पैसा ले रखा है, तो अगर वहां पर कंपनी में कुछ हो गया, एम्प्लॉय उसको पे नहीं कर पाएगा, तो वो जो चैलेंजेस हैं वो रिटेल लोन बुक के अंदर है, वो चाहे आरबीएल बैंक में चाहे बंधन। बंधन तो देखो साफ साफ पिक्चर दिखाता है आपको, सबसे बढ़िया पिक्चर तो, क्योंकि गरीब लोगों को सबसे ज्यादा लोन यही देता है, माइक्रो फाइनेंस इन्हीं के पास है। तो इनका देखो, इनका एस्टिमेट था three point two seven billion का प्रॉफिट का, जो आया टू पॉइंट नाइन बिलियन का प्रॉफिट। तो आप ये देखिए इनके मतलब बैंक, मैं ये नहीं कह रहा मुझे, पर ऐसे बैंक में क्या जो लो बेस है अगर लो बेस है, क्लाइंट बेस बहुत बढ़िया है, चीज़ें इंप्रूव होंगी तो वैल्यूएशन वाइज मुझे अभी भी अगर बात करूँ दो सौ रुपये पे बंधन बैंक मिले तो ठीक है, लेकिन मुझे दो सौ सैंतीस पे थोड़ा सा कंफर्ट नहीं है। तो अगर यहाँ से मैं दो सौ सैंतीस का मतलब बीस परसेंट नीचे, तो सिंपल सी बात ये है, मैं तो वैल्यूएशंस की बात करता हूँ हमेशा। तो मुझे लगता है कि भाई 205 210 के आसपास है तो बंधन बैंक में रिस्क लिया जा सकता है। और वैल्यूएशन वाइज जैसे सिमिलरली आपने देखा आरबीएल बैंक सौ के आसपास आया तो बड़े वैल्यूअर्स ने, वैल्यू पिकर्स हैं, उन्होंने माल उठाया। और इसके बाद अगर हम बात करें अल्ट्राटेक सीमेंट, अरे यार ये तो ना सबसे बढ़िया इंडिकेटर है, अल्ट्राटेक सीमेंट ना सबसे बढ़िया है भाई। अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ये तो नहीं कहोगे ना भाई बारिश का मौसम था, अगर एक दो दिन आ भी गई होगी तो बात अलग है। मार्जिन पे नजर डालो सबसे पहले, पहले मार्जिन थे अट्ठारह पॉइंट तिरसठ, अब मार्जिन है fifteen point five, fifteen point zero five, तीन परसेंट का नेट प्रॉफिट साफ हो जाना। क्या इंडिकेट कर रहा है, क्या इंडिकेट कर रहा है आप बताइए। पंद्रह पॉइंट सात का तो बाजार के एक्सपर्ट्स मान रहे थे। ईबीटा देखिएगा, ईबीटा का एस्टिमेट किया तो 23.9, उससे भी नीचा है, और पिछले साल का था 24.19। और प्रॉफिटेबिलिटी पे देखोगे तो आपको सारी पिक्चर क्लियर होगी। प्रॉफिट था पिछले बार 17.07 बिलियन, जो अब 10.6 हो गया, तकरीबन 40-50। भाई और मंदी कैसे होती है, यही तो मंदी होती है, यही तो स्लो डाउन होता है जब आपकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो कंजम्पशन से रिलेटेड है, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है, वो जब इस तरीके से रिपोर्ट करने लग जाए। इन्फ्लेशन का सीमेंट बढ़े हैं, प्राइस बढ़े हैं, सब कुछ बढ़े हैं, भाई भाई प्रॉफिट नहीं आ रहा है, तो सब कुछ कहाँ जा रहा है, महँगाई की भेंट चढ़ रहा है। कोटक महिंद्रा की बात हम कर चुके थे पीछे। जेएसडब्ल्यू एनर्जी देखो, पावर में भी आ जाओ आप। जेएसडब्ल्यू एनर्जी का इबीटा मार्जिन आए twenty eight point five one percent, जो कि बयालीस परसेंट था, तो यहाँ भी इंडिकेट कर रहे हैं आपको। जेएसडब्ल्यू एनर्जी का प्रॉफिट भी देखो, कंसोलिडेटेड प्रॉफिट 1.79 है और 3.24 है। तो भाई जो शेयर्स का भाव है वो तो नीचे आना ही आना है, थोड़ा बहुत तो हो भी चुके हैं करेक्ट, ऐसा नहीं है कि नहीं हुए हैं। तो ये आपके सामने पिक्चर है, मैं तो आपको पूरे रिजल्ट को आप देखो, बैंकों को हटा के बाकी रिजल्ट देखो, आपको सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। चलिए देखिएगा आई एक्स, आपका सबका फेवरेट, सारे टीवी चैनल्स वालों का फेवरेट, जो टीवी में एनालिसिस बैठ जा भाई ले लो इंडिया एनर्जी एक्सचेंज। पिछले दो साल से भाई सब जिसको सुनो भाई सब आई एक्स ले लें, आई एक्स ले लो, आई एक्स ले लो भैया, आई एक्स ही ले लो। और ये सबसे नेगेटिव जो है रिटर्न्स देने में इसने अग्रणी भूमिका निभाई है। ठीक है, कंपनी अच्छी है, सब कुछ बढ़िया है, पर मोनोपोली बिजनेस है। लेकिन भाई मोनोपोली कितने दिन रहेगा? चलो मोनोपोली में भी यार प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हो आप, किसी से कोई भी प्राइस लगा सकते हो, लेकिन भाई प्राइसिंग हायर रेट पे रखोगे ना तो डिमांड घट जाती है। जिन लोगों ने मोनोपोली पढ़ी उनको भी पता होगा। तो और फिर भी ये मोनोपोली ऐसी है कि इसमें भी कंपटीशन, कभी भी मोनोपोली खत्म हो सकती है। अभी एंट्री बैरियर है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा समय तक एंट्री बैरियर रहेंगे। अच्छी कंपनी है, लेकिन ईबिटा आपके सामने तिरासी करोड़ के ईबिटा आए हैं, जो 98 करोड़ के थे ईयर ऑन ईयर पे। प्रॉफिट पे भी देख लो आप, प्रॉफिट था अस्सी करोड़ के, जो अब क्या रहो सेवेंटी सेवन करोड़, तो यहाँ पर भी डेंट पड़ गया। और रेवेन्यू वन बिलियन हुआ, जो पिछली बार वन पॉइंट टू बिलियन था। तो कुल मिलाकर कोई परफॉर्मेंस जो है इकोनॉमी की परफॉर्मेंस को इंडिकेट कर रही है ये कंपनी, ऐसा नहीं है। येस बैंक आपका सबका चहेता, ठीक है जी, कहीं पर भी आप बैठ जाओ ना, वहीं पर इसको इसका इन्वेस्टर मिल जाएगा आपको, ठीक है जी। सैलून में चले जाओ ना, उससे पूछ लो, सैलून सैलून वाला बोले भाई येस बैंक खरीद लो, ठीक है। ग्रोसरी शॉप में चले जाओ, उससे पूछो भाई क्या चल रहा है, बोले जी येस बैंक का शेयर चलेगा, ठीक है जी। भाई से मिल लो, भाई कहेगा भाई साहब हमारे ऑफिस के जो सी हैं वो कह रहे हैं येस बैंक खरीद लो, हज़ार रुपये का भाव हो जाएगा, ठीक है जी। कहीं चले जाओ, सारी दुनिया कहती है येस बैंक खरीद लो, ठीक है जी। पचपन हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है और बीस रुपये का शेयर है, ठीक है जी। पचपन हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, बीस रुपये का शेयर है, कैपिटल की शॉर्टेज है। अभी भी एक और जो है बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर और दे दिया इनको कि जो तुम्हारा एटी वन बॉन्ड्स थे वो आठ नौ हज़ार करोड़ के आसपास की लाइबिलिटी वो भी है, और उसमें भी इंटरेस्ट कंपोनेंट जुड़ गया तो दस हज़ार करोड़ से ऊपर की जाके बनेगी। तो वो लाइबिलिटी अगर इनके आ गई तो और इनके गले में घंटी बन जाएगी। लेकिन सरकार और एस बी आई चाह रही है यार इसकी घंटी जो है कार्लाइल ग्रुप को उसके गले में बांध दो, वो संभालता रहे, ठीक है जी। तो सरकार और एस बी आई भी एग्जिट करने के मूड में। प्रॉफिट देखो पहले, पिछले क्वार्टर में प्रॉफिट क्या था, बैंकों को तो सब अच्छे प्रॉफिट है, लेकिन उन्होंने ना सब कुछ प्रोवाइड कर लिया। इस बार ये भी ध्यान रखिएगा, मैं इस पर पूरा नेगेटिवली नहीं बोलूँगा, क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छे प्रोविजंस बना लिए कि भाई अपनी एनपीए को नीचे ले आए, क्योंकि प्रोविजंस बहुत दबके करें, बैलेंस शीट को क्लीन किया है, शायद कार्लाइल ग्रुप को शेयर देने के लिए ही किया है। तो ग्रोस एनपीए बारह से टू पॉइंट जीरो टू हो गई, थ्री पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट जीरो थ्री हो गई। नेट प्रॉफिट देखिएगा इक्यावन करोड़ का हो गया, जो पिछली बार दो सौ छियासठ करोड़ का था, सेवेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट साफ। तो यहाँ पर चैलेंजेस अभी भी हैं, हालांकि इन्होंने प्रोविजंस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया और मोस्टली जो है प्रोवाइड कर दिया। बैलेंस शीट को क्लीन करने की कवायद थी, तो मैं इसलिए इस के प्रॉफिट को ज़्यादा तरजीह दूंगा नहीं, क्योंकि बैंकों के प्रॉफिट ठीक थे। और उसके बाद डोडला डेयरी लिमिटेड, तो हालांकि ये कंपनी एक डोमेस्टिक प्ले है बिल्कुल। इसके भी अगर आप मार्जिन देखेंगे, ईबिटा मार्जिन, ये भी नाइन परसेंट से घट के सेवन पॉइंट नाइन हो गए। और इसी तरीके से हमने हेरिटेज फूड का भी एनालिसिस जो है किया था, तो उसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो seven point nine four percent जो है मार्जिन घटे हैं यहाँ पे। और डोडला डेयरी का जो कंसोलिडेटेड प्रॉफिट है वो पैंतीस करोड़ है। हालांकि देखिएगा इसका प्रॉफिट पे इसने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, क्योंकि इसने जो टॉप लाइन है वो बहुत अच्छे से इंप्रूव किया है। और डोडला डेयरी ने तो सच में दूध बेच दिया, तो डोडला डेयरी डेयरी जो है वो दूध बेचने में सक्षम रही है। और मुझे लगता है कि यहाँ से आपको पूरा बाज़ार का रुख समझने में जो है आसानी रहेगी। लेकिन मार्केट आउटलुक की जो सेकंड पार्ट वाली वीडियो है उसमें मैं इंडेक्स के हिसाब से जैसे रोज़ आपको चर्चा करता हूँ उसी तरीके से चर्चा करूँगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा जो व्यू है वो बिल्कुल रैशनल है, हो सकता है कि कुछ मेरे भी पोर्टफोलियो में शेयर रहते हैं और मैं उनके बारे में भी नेगेटिव बोलता हूँ। तो रीज़न भाई बड़ा सिंपल है, मैं तो जो मुझे दिख रहा है मैं वो बोलने की कोशिश करता हूँ। बेशक से उसमें मेरी पर्सनल इन्वेस्टमेंट भी के अगेंस्ट भी मुझे बेशक से बोलना पड़े तो मैं उससे गुरेज नहीं करता हूँ। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर से ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.